हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल FittITI पे। आज की ये जो क्लास है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है उन बच्चों के लिए जो fitter से iti किए हैं, WELDER से iti किए हैं, मशीनिस्ट से iti किए हैं या किसी भी mechanical ग्रुप की ट्रेड से iti किए हैं और गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए क्लास जो है बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और assistant boring technician वालों से ये अनुरोध है कि आप ये वीडियो देखने आए हैं तो आज की ये वीडियो जो है बिल्कुल भी आप मिस नहीं करिएगा। और जो चीज़ें मैं बताऊंगा एक एक चीज़ को आप नोट करेंगे, एक एक चीज़ों को अच्छे से समझेंगे। जो चीज़ें समझ में नहीं आएंगी कमेंट करेंगे, मैं फिर से दोबारा इसको बता दूंगा। इस क्लास का इतना बड़ा महत्व है कि ये समझ लीजिए कि आप जो assistant boring technician का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उस एग्ज़ाम में अगर 3 से 4 क्वेश्चन इससे नहीं आया तो आप एग्ज़ाम देने के बाद आना, मेरे वीडियो पे कमेंट करना और मैं ये वीडियो डिलीट कर दूंगा, अपना चैनल बंद कर दूंगा। मैं यहाँ तक बोल रहा हूँ। तो इस भरोसे से ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ जिससे आपको भरोसा हो हो सके इस चैप्टर के, इस चैप्टर के प्रश्नों पे, इस चैप्टर पर कि ये चैप्टर आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इस चैप्टर से अभी प्रीवियस ईयर हम आपको कुछ क्वेश्चन दिखा देंगे, कुछ डाल दे रहे हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं। तो ये जो क्वेश्चन आपके बगल में सामने दिख रहे हैं ये सारे क्वेश्चन जो है आज क्लास लेने के बाद जो है वो आपके सॉल्व हो जाएंगे। और पिछले साल के सारे ये क्वेश्चन हैं, तो पिछले साल कम से कम 5 से 6 क्वेश्चन जो है पिछले साल जो एग्ज़ाम हुआ था एबीटी का, उसमें 5 से 6 क्वेश्चन जो है वो प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल यानी कि धातुओं के गुण से जो है वो पूछे गए थे। तो इस क्लास को हम लोग स्टार्ट करें तो आपसे रिक्वेस्ट यही है कि आगे फ्यूचर में fitter ट्रेड से संबंधित या WELDER ट्रेड से संबंधित जितने भी mechanical ग्रुप की ट्रेड है उनसे संबंधित वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने से भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अगर आप लोग वीडियो देख करके चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, अन्यथा सब्सक्राइब करने का आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। क्योंकि हो सकता है कि कुछ ऐसी वीडियोज़ मैं अपलोड करूं जिनका आपके एग्ज़ाम के बाद आपको वीडियो मिले, आपके सामने फ्रंट पे आओ तब आपको पता चले और तब समय जो है वो बहुत आगे निकल चुका होगा, तो आपके लिए थोड़ा सा ये जो है नुकसान हो सकता है। तो इस चैप्टर को शुरू करते हैं और इस चैप्टर के बारे में जानते हैं। तो जो सिलेबस में दिया गया है वो आपके ट्रेड में वो धातुओं के यांत्रिक गुण के बारे में ही दिया गया है। लेकिन एक बार थोड़ा सा हम लोग इस चैप्टर के ओवरव्यू के बारे में अगर बात करें तो ये चैप्टर का नाम है मेटल। मेटल यानी कि धातु, धातु। तो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा इसको जानते हैं कि मेटल या धातु की परिभाषा क्या है, धातुएं होती क्या हैं या मेटल होते क्या हैं। तो मेटल जो है वो एक खनिज पदार्थ है, लिखेंगे आप लोग इसको या फिर आप समझेंगे इसको।
धातुएं एक खनिज पदार्थ हैं जो कि खानों से अयस्कों के रूप में, अयस्कों के रूप में निकाली जाती है, निकाली जाती है। तो ये आपको पता चल गया होगा कि जो धातुएं हैं वो एक प्रकार का अयस्क है जो कि खानों से, खदानों से क्या की जाती हैं, खोद करके निकाली जाती हैं। और जब ये निकाली जाती हैं उस समय इनको क्या बोला जाता है, ओर बोला जाता है, यानी कि अयस्क। तो उस समय क्या होता है, ये कच्चे फॉर्म में होती हैं, इनको हम लोग विभिन्न प्रकार से साफ करते हैं, अपने उपयोगी जिस जिस तरह से हमको उपयोग करना है उस तरह बनाते हैं, तो जो है ये हमारे काम की बन जाती हैं धातुएं। अब धातुएं जो होती हैं, धातुएं विद्युत की सुचालक, अपारदर्शी एवं इनको आपस में आघात करने पर, आघात करने पर इनसे ध्वनि उत्पन्न होती है, ध्वनि उत्पन्न होती है। ये आपको पहले से भी पता रहा होगा, नहीं पता होगा तो आप इसको जान जाइए कि धातुओं के बारे में इतना थोड़ा सा जो है आपको पता होना चाहिए, नहीं तो फिर धातु और अधातु को आप कैसे आइडेंटिफाई कर पाएंगे। हालांकि धातु और अधातु पे एक बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सुव्यवस्थित तरीके से हमने एक लेक्चर अपलोड किया है। तो ए assistant boring technician की प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे चैनल पे, तो वहाँ पे आप जाएंगे जब, तो वहाँ पे आपको धातु एवं अधातु वाला चैप्टर आप लोग जरूर देख लीजिएगा। वो आपके जो assistant boring technician में जो साइंस वाला चैप्टर है, जो साइंस का सिलेबस दिया गया है, वहाँ पे भी आपको पढ़ना है। तो यहाँ पे अब जो है ये धातुएं हैं, इनके कुछ गुण होते हैं किसी भी व्यक्ति के। जैसे मान लीजिए कि आप हमारे बारे में पढ़ रहे हैं या आप महात्मा गांधी के बारे में पढ़ रहे हैं, तो जैसे तो हमने इसके बारे में थोड़ा सा जाना कि ये चीज़ें होती हैं, इनका पहचान हमने समझ लिया कि कैसे इनको पहचानेंगे हम। अब किसी भी धातु या किसी व्यक्ति के बारे में हम लोग पढ़ते हैं तो उसके गुण और उसके दोष के बारे में पढ़ते हैं, उसके कौन-कौन से उसके अंदर गुण हैं, कौन-कौन से उसके अंदर प्रॉपर्टीज हैं, उसके बारे में पढ़ते हैं। तो हम लोग जो है आगे इसी के बारे में बात करेंगे। तो अब जो है हमारा वो जो सिलेबस में दिया गया है वो शुरू होने जा रहा है, तो आप लोग बहुत ध्यान से सुनेंगे और जो चीज़ें मैं प्रैक्टिकल में आपको बताने की कोशिश करूंगा उसको आप लोग आशा है कि इमेजिन करेंगे और सोचेंगे अपने मन में कि वो चीज़ें जो है वो कैसे हो रही हैं। आज की ये जो क्लास है ये हम आपको पूरा जो बताएंगे वो आपको चीज़ें दिखेंगी प्रैक्टिकल लाइफ में, आप कहीं ना कहीं चीज़ों को देखे होंगे। तो जो धातुओं की गुण होती हैं, तीन गुण होते हैं इनके, भौतिक गुण, रासायनिक गुण एवं यांत्रिक गुण। यांत्रिक गुण। तो इन दो चैप्टर, इन दो जो टॉपिक हैं, इन दोनों को हमने साइंस वाले लेक्चर में लिया हुआ है ऑलरेडी। तो वहाँ से जब आप जाएंगे तो बहुत अच्छे से आपको चीज़ें जो है समझ में आ जाएंगी। यांत्रिक गुण जो है उसको बहुत ही अच्छे से आपको पढ़ना है। यांत्रिक गुण इसी को बोलते हैं इंग्लिश में mechanical प्रॉपर्टीज। Mechanical प्रॉपर्टीज, इसी को जो है mechanical प्रॉपर्टीज बोलते हैं, यानी कि यांत्रिक गुण कहा जाता है। तो अब इसके बारे में हम लोग बारी बारी से जानेंगे कि mechanical प्रॉपर्टीज़ कौन-कौन सी होती हैं। जैसे भौतिक गुण के बारे में अगर हम लोग एक बार थोड़ा सा यहाँ पे आपको बताना चाहें तो भौतिक गुण का मतलब ये होता है कि किसी भी धातु को उसके रंग से पहचानना, उसकी चालकता से पहचानना, उसके चुंबकत्व से पहचानना, उसके रंग रूप चाल ढाल से। जैसे किसी व्यक्ति को आप भौतिक रूप से अगर जानना चाहते हैं तो उस व्यक्ति को जो है उसके रंग से आप पहचान पाएंगे, उसके चेहरे की बनावट से पहचान पाएंगे। तो उसी प्रकार से अगर हमको किसी धातु को देख के दूर से समझना होगा या हल्का फुल्का टच करके समझना होगा कि ये कौन सी धातु है, कैसी धातु, इसमें कौन से गुण हैं, तो हमको भौतिक गुण के बारे में पढ़ना पड़ेगा। यानी कि अगर आपको हमारे बारे में जानना है, दूर से आप देख के अगर हमको समझेंगे तो हमारे भौतिक चीज़ों को जो है आप देखेंगे कि हमारे बाल कैसे हैं, हमारे चेहरे की बनावट क्या है, हमारा कलर कैसा है, हमारा पहनावा कैसा है, इन सारी चीज़ों को जो है आप थोड़ा बहुत देख के जज कर पाएंगे, तो वो भौतिक गुण में आ जाते हैं। उसी प्रकार से रासायनिक गुण में अगर बात करें तो रासायनिक गुण में जैसे उनके एटॉमिक बंधन कैसे हैं, उसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन जो तमाम प्रकार के आयन होते हैं, अगर इनकी जो है हम लोग स्टडी अच्छे से करें किसी भी मेटल के, तो वो क्या कहलाएगी, रासायनिक गुण के बारे में जो है चर्चा कही जाएगी। अब यांत्रिक गुण के बारे में, अब जैसे मान चलिए कि अगर आप हमारे भौतिक गुण को तो आप हमारे दूर से देख सकते हैं, कलर से देख सकते हैं, हमारी चाल ढाल से देख सकते हैं, हमारी बोली भाषा से समझ सकते हैं, लेकिन अगर हमारे यांत्रिक गुण के बारे में अगर आपको जानना होगा तो हमसे कोई ना कोई आपको काम करवाना पड़ेगा। जैसे मान चलिए कोई भी मैं बोरी उठा रहा हूँ तो हमसे नहीं उठ पर उठ पा रही अगर, तो इसका मतलब मेरे जो स्ट्रेंथ है यानी मेरा जो सामर्थ्य है वो कम है, ठीक है। तो इस प्रकार से अभी चीज़ों को हम लोग समझेंगे प्रैक्टिकल वे में। तो यांत्रिक गुण में, यांत्रिक गुण को शुरू करने से पहले एक बहुत ही अच्छा आपको ग्राफ हम बता रहे हैं। ये ग्राफ भी जो है पिछले साल पूछा गया था और आशा है कि इस बार इस ग्राफ से एक क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेगा और ये क्वेश्चन आप लोग करके सही आइएगा, इस क्वेश्चन को आप लोग गलत नहीं करिएगा, क्योंकि ये चीज़ें जो हम जो मैं एक्स्ट्रा यहाँ पे बता रहा हूँ इन चीज़ों को आप लोग कभी जो है छोड़ के नहीं आइएगा।
ये ग्राफ है स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में। तो ये जो स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में जो ग्राफ है, ये माइल्ड स्टील यानी कि मृदु इस्पात का ग्राफ हम बना रहे हैं। अभी थोड़ी सी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, मैं थोड़ा सा लेवल आपका जो है उठाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो अभी इसके बाद थोड़ा सा आप लोग रुकेंगे, समझ में चीज़ें जो है आपके आने लगेंगी। तो स्ट्रेस और स्ट्रेन का ये ग्राफ है, मृदु इस्पात के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। अभी जब यांत्रिक गुण के बारे में पढ़ेंगे तो पूरा ये जो पूरा जो मैं, ये मैं चित्र जो बना दिया हूँ, पूरी आपकी मैकेनिकल प्रॉपर्टी जितने भी 10 से 12 आप मैकेनिकल प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, 8 या 10 जितनी भी होती हैं, वो सारी जो है इसमें आपकी समाहित हैं। तो इससे जो है आपको याद करने में बहुत ही आसानी होगी। लास्ट में आप पाएंगे कि हमको जो है सारी प्रॉपर्टीज़ याद हैं और इन प्रॉपर्टीज़ से कम से कम 3 से 4 क्वेश्चन 100% आना ही आना है इस एग्ज़ाम में। तो अब यहाँ पे प्रश्न ये उठता है कि जो स्ट्रेस और स्ट्रेन हमने बनाया है ये क्या होता है। ये भी पिछले साल पूछा गया था कि स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेन क्या होता है, किसका किसका रेशियो होता है। तो हम लोग बात करते हैं स्ट्रेस और स्ट्रेन क्या होता है। तो थोड़ा सा आपसे एक हम प्रश्न पूछना चाहेंगे कि जैसे मान के चलिए आप कभी किसी प्रेशर में रहते हैं, आपके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है, किसी प्रकार का कुछ बात हो जाती है, तो ऐसा होता है ना कि आपके अंदर क्या होता है, प्रेशर डेवलप होता है, आप काफ़ी ज़्यादा प्रेशर में रहते हैं। आपसे कोई कुछ बोलता है तो आप बोलते हैं कि मैं इस समय बहुत दबाव में चल रहा हूँ, मैं इस समय बहुत दाब है मेरे अंदर, मैं प्रेशर में चल रहा हूँ। तो इन उस चीज़ के बारे में भी हम आपसे पूछेंगे। जैसे मान के चलिए कि ये एक जो है स्टील की रॉड है, स्टील की प्लेट है, ये स्टील की प्लेट है। इस स्टील की प्लेट को अगर आपको खींचने के लिए कह दिया जाए ऐसे, यानी कि आप इधर भी खींच रहे हैं और इधर भी खींच रहे हैं, तो इस स्टील की प्लेट को अगर हम ऐसे खींचेंगे, ऐसे, यानी कि इधर दोनों साइड हम खींचेंगे, तो क्या ये स्टील खींचेगी? पहले तो नहीं खींचेगी। ये मार्कर जो है अगर आप इसको खींचेंगे तो क्या खींच लेंगे? नहीं खींच पाएंगे। क्यों नहीं खींच पाएंगे? क्योंकि जैसे ही हम इस मार्कर को खींचते हैं तो इस मार्कर के अंदर एक स्ट्रेस डेवलप होता है, यानी कि एक स्ट्रेस पैदा हो जाता है। स्ट्रेस को हिंदी में बोलते हैं प्रतिबल। प्रतिबल। तो जैसे ही हमने इसमें बल लगाया, बल लगा के जैसे ही हमने इसको दोनों तरफ से खींचा, तो इसके अंदर क्या हुआ, एक प्रतिबल लगना शुरू हो गया है, यानी कि बल के उल्टा जो है एक प्रतिबल लगना शुरू हो गया। तो वही क्या कहलाएगा, स्ट्रेस कहलाएगा। अब हमने इसको खींचा इधर की साइड, तो यहां से जो है इस स्टील बॉडी में एक इधर की साइड जो है बल लगना शुरू हो गया, तो वो क्या कहलाएगा, प्रतिबल कहलाएगा। ठीक है, इतनी चीज़ आपको पता हुई।
अब क्या हुआ कि हमने जो है बहुत ही ज़्यादा बल लगा दिया, इतना बल लगा दिया कि इसका जो पेन के अंदर जो प्रतिबल पैदा हो रहा है वो प्रतिबल कम पड़ गया हमारे बल से। तब क्या हो जाएगा, तब मार्कर ये खींच जाएगा। यानी कि जब ये अंदर जो इसके मार्कर का जो बल लगाया जा रहा है मार्कर के द्वारा, इस स्टील के द्वारा अंदर का जो बल इसको खींच रहा है, नहीं जाने दे रहा है, यहाँ से हम लोग इसको खींच रहे हैं, मगर ये स्टील रॉड बोल रहा है भाई हमको जाना ही नहीं है, हमको नहीं फैलना है, मत खींचो तुम हमको। तो इसका मतलब ये हुआ कि अंदर से कोई इसको रोक रहा है, तो रोकने वाला जो बल है वही प्रतिबल हुआ। ये क्या हुआ, प्रतिबल हुआ। तो तब तक ये स्टील को हम लोग नहीं खींच पाएंगे जब तक कि इसके अंदर जो प्रतिबल डेवलप हो रहा है उससे ज़्यादा हम लोग बल ना लगा दें। अब ऐसा हुआ कि आपने बहुत ज़्यादा बल लगा दिया, तब क्या होगा, ये स्टील यहाँ से ऐसे यहाँ तक फैल जाएगी, यहाँ तक फैल गई। तो अब इसको क्या कहेंगे हम लोग, अब इसमें स्ट्रेन हो गया, यानी कि अब इसमें क्या हो गया, विकृति हो गई। क्या हो गई, विकृति हो गई। तो अब आई होप आपको पता चल गया होगा कि स्ट्रेस और स्ट्रेन का मतलब क्या होता है। यानी कि अगर किसी भी बॉडी, किसी भी चीज़ को हम लोग जब खींचते हैं, नहीं खींचता वो चीज़, जब जब तक वो बॉडी उतने पे ही रहती है तो उसके अंदर एक बल जनरेट होता है, बल उत्पन्न होता है, जो इस बल के जो है अगेंस्ट काम करता है, यानी कि उसके रेजिस्टेंस में काम करता है, उसको रोकने की कोशिश करता है, वो प्रतिबल कहलाता है। लेकिन जब जो है हम इतना ज़्यादा बल लगा दें कि हम स्टील स्टील को खींच करके बड़ा कर दें और वो स्टील क्या हो जाए, कोई भी बॉडी क्या हो जाए, वो फैल जाए, तो वो क्या कहलाएगी, वो स्ट्रेन कहलाएगी। तो ये स्ट्रेन क्या होती है, स्ट्रेन बराबर चेंज इन वॉल्यूम, यानी कि चेंज इन लेंथ, लंबाई में परिवर्तन बटा ओरिजिनल लंबाई, यानी कि वास्तविक लंबाई। तो इसको क्या बोलेंगे हम लोग, इसको स्ट्रेन बोलेंगे। अब इसकी लंबाई में परिवर्तन आया तो ये क्या हो जाएगा, ये लीनियर स्ट्रेन हो जाएगा, यानी रैखिक स्ट्रेन हो जाएगा, रैखिक विकृति हो जाएगी ये, रैखिक विकृति, यानी कि एक रेखा में अगर परिवर्तन आ रहा है तो रैखिक विकृति हो जाएगी, यानी कि लंबाई में जितना परिवर्तन हो रहा है, मान चलिए ये परिवर्तन और ये परिवर्तन, यानी कि डेल एल अपान एल, ये क्या हो जाएगी, रैखिक विकृति हो जाएगी। ये डेल एल हुआ, ये हमारी ओरिजिनल लंबाई थी एल हुआ, और ये क्या हुआ, ये भी डेल एल हुआ। तो अगर जो है इसके वॉल्यूम में चेंज हो जाता है, यानी कि इसके आयतन में चेंज हो जाता है, तो change in volume upon original volume, यानी कि आयतन में परिवर्तन बटा वास्तविक आयतन। तो स्ट्रेस और स्ट्रेन ये क्लियर हुआ, हमने काफ़ी ज़्यादा समय लगा दिया इसी को समझाने में, लेकिन ये जो रेशियो है आप लोग इसको नोट करेंगे, ये आपसे हंड्रेड परसेंट ये चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, अभी लग रही होंगी कि ये चीज़ें क्या हैं। तो ये जो स्ट्रेस और स्ट्रेन है, इस कर्व को आप लोग याद करेंगे। अब जो है इलास्टिक लिमिट को हिंदी में क्या बोला जाता है? प्रत्यास्थता सीमा। प्रत्यास्थता सीमा, इसको क्या बोलते हैं? यील्ड पॉइंट, यील्ड बिंदु। इसको बोलते हैं अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ। और यहाँ पे क्या होता है? फ्रैक्चर होता है, फ्रैक्चर होता है। ये हुक का नियम है। हुक का नियम आपसे पूछे अगर, हुक का नियम, तो हुक साहब ने बताया कि किसी भी बॉडी में स्ट्रेस जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन होता है, यानी कि sigma is directly proportional to strain. ये हुक का नियम है। ये भी आप लोग रटेंगे, लिखेंगे कहीं पे। मैं इसको रफ करके अच्छे से लिख देता हूँ चीज़ों को। हुक का नियम क्या है? Stress is directly proportional to strain. प्रत्यास्थता सीमा तक प्रतिबल विकृति के समानुपाती होती है, यानी कि stress is directly proportional to strain. ये स्ट्रेस इसको बोलते हैं, यानी कि इसको प्रतिबल बोलते हैं, इसको विकृति बोलते हैं।
ये हुक का नियम है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अब हम लोग बढ़ते हैं अपनी प्रॉपर्टीज़ की तरफ, यानी कि जो हमारी थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी हेडिंग्स हैं उनकी तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो पहली जो हमारी हेडिंग है, हेडिंग डालेंगे आप लोग, इसको अब रफ रफ कर रहे हैं हम, ठीक है। ये चित्र बना रहेगा, इसी से जो है सारी चीज़ें चलेंगी। पहली हेडिंग आप लोग डालेंगे इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी यानी कि लचीलापन। इसको समझते हैं। इलास्टिसिटी जो होता है वो किसी भी मेटल का वह गुण होता है कि जिससे किसी मेटल को अगर हम खींचते हैं, उसके बाद उसको छोड़ दिया जाए तो वो पुनः जो है अपनी अवस्था में आ जाता है, तो वो क्या कहलाता है, वो इलास्टिसिटी यानी कि लचीलापन कहलाता है। लचीलापन हिंदी से आप समझ रहे होंगे, लचीलापन का मतलब कितना कोई भी चीज़ लचीली है। जैसे मान के चलिए ये कोई पतला सा बहुत लंबा सा तार है, वायर है, इसमें हमने एक उधर क्या है, एक एक किलो का वजन लटका दिया, तो ये तार क्या हो जाएगा, इससे झुक जाएगा। जैसे ही हम उसमें क्या करेंगे, एक किलो वजन को हटाएंगे, वो तार फिर से उतने पे ही आ जाए, तो वो क्या कहलाएगा, उसका लचीलापन कहलाएगा, यानी कि इलास्टिसिटी कहलाएगा। उदाहरण के लिए जो आप गेंद खेलते हैं, क्रिकेट जिस गेंद से खेलते हैं, वो गेंद जब आप दीवार पे मारते हैं तो क्या होती है, वो दीवार थोड़ी सी पिचक जाती है, लेकिन जैसे ही वो दीवार से हटती है वो पुनः जो है अपनी अवस्था में आ जाती है। तो वही कौन सा गुण है उसका, वो इलास्टिसिटी यानी कि उस गुण, उसका जो है वो लचीलापन है। बहुत ही अच्छा उदाहरण था ये। जब कोई धातु किसी भार का वहन करती है तो उसमें कुछ विरूपण आ जाता है, विरूपण आ जाता है, परंतु भार हटाने पर वह धातु पुनः अपनी वास्तविक अवस्था में आ जाए तो वह इलास्टिसिटी कहलाती है कहलाती है। इसको आप लोग नोट करेंगे, ये एग्जैक्ट यही चीज़ आपसे जो है एग्जाम में पूछी जाएगी। इलास्टिसिटी यानी कि लचीलापन, कोई रबड़ है, रबड़ को आप खींचते हैं, छोड़ देते हैं तो फिर से वहीं पे क्या होता है, वो चला जाता है, तो वही उसका क्या है, इलास्टिसिटी गुण कहलाता है, यानी कि उसका लचीलापन कहलाता है। ये इलास्टिसिटी हो गया। अब हम लोग बात करते हैं प्लास्टिसिटी पर, इसको रफ करते हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिखना हो तो लिख लीजिएगा वीडियो रोक के। अब हम लोग बात करते हैं प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी को हिंदी में क्या कहा जाता है, सुघट्यता। प्लास्टिसिटी यानी कि सुघट्यता, ये दूसरी हमारी प्रॉपर्टी है। अच्छा, आपने अभी जाना कि जो इलास्टिसिटी होती है उस इलास्टिसिटी में क्या होता है, किसी भी मटेरियल को, किसी भी धातु को हम लोग खींचते हैं और छोड़ देते हैं तो उसी अवस्था में चला जाता है। जैसे रबड़ होता है, गेंद होती है, उसको दबाते हैं हम लोग, छोड़ते हैं तो फिर उसी अवस्था में आ जाता है। लेकिन अगर आपने ये नहीं सोचा है कि अगर कोई ऐसी मटेरियल हो जिसको हम लोग दबा दें और उसके बाद छोड़ें तो अपनी अवस्था में आए ही ना। जैसे कि कोई लोहे का जो है रॉड है, उसको आप मोड़ देते हैं और मोड़ने के बाद उसको छोड़ते हैं तो क्या वो सीधा हो जाता है? नहीं होता है। इस प्रकार के कई सारे उदाहरण आपके पास हैं। ये इलास्टिसिटी का एकदम उल्टा होता है। जैसे इलास्टिसिटी में क्या होता है, यानी कि लचीलेपन में क्या होता है कि कोई भी मटेरियल को हम लोग जब खींचते हैं तो, तो फिर से वापस चला आता है। लेकिन प्लास्टिसिटी में क्या होता है कि जैसे ही हमने खींचा और छोड़े तो उतने पर रह गया। जब किसी धातु पर भार या दाब या ताप लगाया जाए तो उसमें हुआ विरूपण सदैव के लिए स्थायी हो जाए तो वह गुण क्या कहलाता है? प्लास्टिसिटी कहलाता है।
प्लास्टिसिटी कहलाता है। तो ये चीज़ जो है प्लास्टिसिटी के बारे में आप जानेंगे, प्लास्टिसिटी के बारे में समझेंगे कि ये जो चीज़ें होती हैं वो प्लास्टिसिटी कहलाती हैं। अब ये जो ग्राफ है, इस ग्राफ को आप ज़रा समझिएगा कि जैसे मान चलिए ये स्टील हुआ, स्टील को हम खींचना शुरू किए, खींचना शुरू किए, तो ये जो इलास्टिक लिमिट है यानी कि प्रत्यास्थता सीमा है, इसकी जो पहली वाली परिभाषा थी क्या थी, प्रत्यास्थता सीमा यानी कि इलास्टिक लिमिट, तो ये यही पॉइंट था ना। तो इस पॉइंट का मतलब ये होता है कि यहाँ तक हम खींचते चले गए, यानी कि यहाँ तक स्ट्रेस लगाते हम चले गए। स्ट्रेस लगाने का मतलब कि उसको हम लोग खींचते चले गए, तो वैसे वैसे क्या हुआ, स्ट्रेन होता चला गया। जितना हम हमने स्ट्रेस लगाया उतना उसमें स्ट्रेन हुआ। तो इस पॉइंट तक अगर कोई मटेरियल है तो उसको वहाँ से हम लोग छोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, वो वापस अपनी अवस्था को क्या करेगा, रीगेन कर लेगा। लेकिन जैसे ही ये अपनी यील्डिंग पॉइंट को आएगा, तो यील्डिंग पॉइंट एक ऐसा पॉइंट होता है कि उस पॉइंट पर पहुँचने के बाद वहाँ के बाद जितना भी हम हम लोग स्ट्रेस लगाएँगे, यानी कि जितना भी हम लोग बल लगा के खींचेंगे, तो वहाँ से वापस आने के चांसेस जो है वो ख़त्म हो जाते हैं। यही जस्टिफाई करता है। उसके बाद ये अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ ये दिखाता है कि मैक्सिमम जो है किसी भी मटेरियल के अंदर टेंसाइल स्ट्रेंथ कितनी होती है वो दिखाता है। उसके बाद लास्ट में उसके और भी ज़्यादा अगर हम लोग स्ट्रेस लगाते जाते हैं तो वो क्या कर जाता है, वो फेल कर जाता है, फ्रैक्चर कर जाता है, यानी कि टूट जाता है। जैसे किसी स्टील की तार को हम लोग खींचते हैं, बहुत ज़्यादा खींचते रहेंगे, बहुत ज़्यादा खींचते रहेंगे, तो एक समय ऐसा आएगा, जैसे यहाँ से हम लोग खींच रहे हैं तो एक समय ऐसा आएगा कि यहाँ से पतला होना शुरू हो जाएगा और यहीं से क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। तो जहाँ पतला होता है, जहाँ से टूटता है, उसको क्या बोलते हैं, नेकिंग एरिया बोलते हैं। नेकिंग एरिया, ये भी पूछ सकता है, नेकिंग एरिया। तो यहाँ से यहाँ तक का जो है वो क्या कहलाता है, नेकिंग एरिया कहलाता है। तो इस चित्र का जो है आपको बस इतना ही बताना था, यही सारी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। समझ में नहीं आया हो तो दो बार तीन बार वीडियो को देखिएगा, लेकिन दोस्त ये वीडियो आप लोग बहुत अच्छे से देखिएगा। ये क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इस क्लास से कम से कम तीन से चार क्वेश्चन मैं बार बार बोल रहा हूँ पूछे जाएंगे, और जब आप लोग एग्जाम दे के आएंगे ना तो मैं यही वीडियो की कटिंग जो है आपको लगा के फिर दिखाऊंगा। तो इसको पूरा जो है हम लोग रफ करते हैं और आगे कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं उनको पढ़ते हैं, उनके बारे में जानते हैं। तो इलास्टिसिटी और प्लास्टिसिटी, ये दो चीज़ आपका क्लियर हो जाना चाहिए। स्ट्रेस और स्ट्रेन यानी कि प्रतिबल और विकृति। विकृति का मतलब क्या होता है, विकृति हो जाना, उसमें परिवर्तन आ जाना, तो वो विकृति हो जाता है। स्ट्रेस यानी कि प्रतिबल, बल के अपोजिट में जो लगता है वो प्रतिबल होता है।
अब क्या हुआ, प्लास्टिसिटी हो गया, इलास्टिसिटी हो गया। तो यहाँ पे हम बारी बारी से लिख देते हैं, नहीं तो अभी थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा। इलास्टिसिटी, दूसरा क्या था, प्लास्टिसिटी। अब तीसरा हम लोग क्या पढ़ देते हैं, टफनेस या कड़ापन। चौथा हम लोग क्या पढ़ लेते हैं, स्ट्रेंथ यानी कि सामर्थ्य, स्ट्रेंथ यानी कि सामर्थ्य। पांचवा हम लोग क्या पढ़ लेते हैं, डक्टिलिटी यानी कि तन्यता। छठा हम लोग क्या पढ़ लेते हैं, ब्रिटिलनेस। इसको हम लोग इंग्लिश और हिंदी इसलिए दोनों में जान रहे हैं क्योंकि पेपरवा में आपके आएगा जब क्वेश्चन ना, तो हो सकता है कि वो इंग्लिश ही में ऐसे लिखा रहे, हिंदी ही दे दे लिख के, ऐसे ही डक्टिलिटी लिख दे, मतलब इंग्लिश वाले शब्द को हिंदी में बना के लिख देते हैं, तो इसलिए ऐसा पढ़ रहे हैं हम लोग। ब्रिटलनेस यानी भंगुरता। अब क्या बचा, मेलाइबिलिटी, मेलाइबिलिटी यानी आघात वर्धनीयता, आघात वर्धनीयता। अब क्या बचा, फटीग स्ट्रेंथ, फटीग स्ट्रेंथ। और नौवां क्या बचा, क्रीप। इतनी चीज़ें जो है हमको पढ़नी है अभी। तो एक एक चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। इलास्टिसिटी आपको बता दिया हमने कि किसी भी चीज़ को अगर आप खींचते हैं फिर से उसी पोजीशन में आ जाए तो वो इलास्टिसिटी होता है। उसके बाद किसी भी चीज़ को आप खींचते हैं वो पुनः उस अवस्था में ना आ पाए, जैसी अवस्था में आप उसको कर दें वैसी अवस्था में वो रह जाए, तो वो क्या कहलाता है, वो प्लास्टिसिटी कहलाता है। इलास्टिसिटी एक एक लाइन में अगर हम लोग लिखना चाहें तो अपनी अवस्था में वापस आ जाए, इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, अपनी नई अवस्था में सदैव के लिए रह जाए, यानी जितने पे हम उसको खींच लें उतने पे ही वो क्या करे, रह जाए। अब टफनेस का मतलब क्या होता है, कड़ापन का मतलब ये होता है कि कोई भी चीज़ में जो है कितना इम्पैक्ट वो झेल सकती है। यानी कि ये है, कोई भी चीज़, टफनेस का मतलब क्या है, कोई भी चीज़ बहुत टफ है। जैसे बोलते हैं ना कि ये जो है ये चीज़ बहुत टफ है, ये जो सीट है ये बहुत टफ है, ये जो लोहा है ये बहुत टफ है, ये जो रॉड है, ये मार्कर जो है बहुत टफ है। इसका मतलब ये होता है, बोलते सब हैं लेकिन कायदे से किसी को पता नहीं होता है। टफ का मतलब ये होता है कि अगर कोई भी चीज़ मान के चलिए कि यहाँ पे रखी हुई है, ये हमने यहाँ पे दो पिलर लगाए हुए हैं, ये क्या है, ये लोहे की कोई चीज़ रखी हुई है। अब यहाँ पे हम क्या करें, हथौड़ा मारें, हैमर जिसको आप लोग fitter की भाषा में बोलते हैं। अब यहाँ पे अगर हम लोग हथौड़ा मारेंगे बीच में, तो जैसे ही तेजी से हथौड़ा आएगा तो क्या होगा, ये टूट जाएगा। लेकिन एक अवस्था ऐसी रहेगी कि उस अवस्था के बाद हम लोग मारेंगे तब टूटेगा। यानी कि अगर धीरे से हम लोग इसमें मारेंगे तो ये नहीं टूटेगा, कुछ उसके बाद और तेज़ी से हम मारेंगे फिर भी नहीं टूटेगा, कुछ तेज़ी से और हम मारेंगे तो नहीं टूटेगा। तो क्यों नहीं टूट रहा है? क्योंकि इसकी टफनेस जो है वो अच्छी है। तो इसका मतलब जितनी ही अच्छी टफनेस इस मटेरियल की रहेगी, जितना ही अधिक टफनेस रहेगा, अधिक टफनेस रहेगा तो ये नहीं मुड़ेगी, ये जो रॉड है ये नहीं मुड़ेगी। तो यही जो प्रॉपर्टी होती है बेसिकली क्या होती है, टफनेस होती है। तो इसकी परिभाषा आप क्या लिखेंगे, high impact load, high sudden load, high impact load या हाई सडन लोड। इम्पैक्ट को हिंदी में बोला जाता है आघात या तत्क्षणिक, ऐसे बोल सकते हैं आप लोग, इसको देख लीजिएगा। हाई इम्पैक्ट लोड को सहन करने की क्षमता, सहन करने की क्षमता। ऑप्शन में आपके यही सब मिलेंगे, इसके बाहर कुछ नहीं मिलेगा। जो मैं लाइन बाय लाइन लिखवा रहा हूँ यही चीज़ें आपको मिलेंगी क्वेश्चन और आंसर में। मिलान करने वाला आएगा तो वहाँ भी यही चीज़ें मिलेंगी। अगर क्लास आप एक बार दो बार अच्छे से देखे रहेंगे तो आप इजीली जो है टिक कर लेंगे और आपका जो है ऑप्शन गलत नहीं होने वाला है। स्ट्रेंथ का मतलब ये होता है कि किसी चीज़ की सामर्थ्य, सामर्थ्य का मतलब ये होता है कि जैसे मान के चलिए कि ये पिलर खड़ा हुआ है लोहे का, अब ये पिलर का सामर्थ्य हमने जैसे हावड़ा ब्रिज आपने जो देखा होगा कोलकाता का, कहीं भी देखा होगा, तो उसमें क्या होता है कि कम से कम मान के चलिए कि दस हज़ार किलो की कोई गाड़ी चली जा रही है और वो जो है टस से मस नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि उसकी स्ट्रेंथ जो है, उसकी जो सामर्थ्य जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो सामर्थ्य का मतलब ये होता है कि कोई भी धातु जो है, कोई भी धातु जितना अधिक भार या लोड को सह पाए वो उसकी सामर्थ्य होगी, सामर्थ्य होगी। ये भी आप पूरा अच्छे से लिखेंगे। यही दो लाइन बस आपको रख, याद रखना है। और आपको समझने के लिए हमने आपको बता दिया कि जैसे मान चलिए हम जो है खड़े होकर के एक बोरी उठा करके, एक बोरी चावल अगर एक बोरी गेहूं उठा लेते हैं तो हमारी वो सामर्थ्य है, इसीलिए हम उसको उठा ले रहे हैं, यानी कि हमारे अंदर वो स्ट्रेंथ है, इसीलिए हम उसको उठा ले रहे हैं। सभी चीज़ें में जो है आपको फ़र्क बिल्कुल पता होना चाहिए, इसीलिए मैं उदाहरण के साथ बता रहा हूँ सभी चीज़ों को, क्योंकि टफनेस का मैटर अलग था। टफनेस में क्या होता था कि हाई इम्पैक्ट, कोई भी हथौड़ा आ रहा है बहुत तेज़ी से खट से यहाँ पे लग रहा है, तो उस समय जो उस मटेरियल की जो क्षमता होती थी उसको रोकने के लिए तो वो क्या होनी चाहिए, वो टफनेस होनी चाहिए। लेकिन ये स्ट्रेंथ है, ये किसी भी भार को, किसी लोड को आराम से उठा के खड़ा है कोई व्यक्ति तो वो उसकी स्ट्रेंथ है। और वो क्या होता था, सडन कोई चीज़ आके गिर जा रही है किसी पे, मान के चलिए कि कोई छत है, आपका छत है और वहाँ पे आपकी छत के ऊपर कोई बहुत बड़ा सा पेड़ है और वो पेड़ आके फट से गिरता है वहाँ पे, तो क्या होगा, आपका छत टूट जाएगा। लेकिन वही पेड़ आराम से आके गिरे, कोई आपके आराम से धीरे धीरे ला के रख देगा तो क्या होगा, वो नहीं गिरेगा, तो वो उसकी सामर्थ्य हो जाएगी। लेकिन जो बहुत तेज़ी से आएगा जब पेड़ और वो आपकी छत पे गिरेगा और आपकी छत टूट जाएगी, तो क्या हो जाएगी, मतलब उसकी टफनेस जो है वो कमज़ोर है। क्योंकि वही पेड़ उतना ही वजन जो है जब आराम से आप रखते हैं तो आपकी छत नहीं टूटती है, लेकिन जब एकाएक तेजी से आके गिरता है तो वो टूट जाती है। इसका मतलब है दोस्त कि उसकी जो टफनेस है वो कम है। तो अभी तो समझ में आ गया होगा आपको इतना। अब बात करते हैं हम लोग डक्टिलिटी की। डक्टिलिटी यानी कि तन्यता। किसी तन्यता किसी धातु का वह गुण होती है जिससे उस धातु को खींच खींच करके, तान तान करके पतले वायर के रूप में, पतले तार के रूप में हम लोग उसको क्या करें, बना सकें, वही क्या होती है, डक्टिलिटी होती है। डक्टिलिटी के नाम में आप लोग जाएंगे, डक्टिलिटी के नाम से क्या है, तन्यता, यानी कि तान तान करके। जैसे ये मार्कर है, इसको इतना ताना जाए, इतना ताना जाए, इतना खींचा जाए इसको कि इतना मोटा है ये, बहुत पतली सी तार बन जाए, बहुत मोटा सा मार्कर, बहुत पतली सी तार बन जाए, तो वो क्या कहलाएगी, डक्टिलिटी कहलाएगी, यानी कि तन्यता कहलाएगी। जो आप बिजली के वायर और देखते हैं सब डक्टिलिटी के ही हैं। कॉपर, एल्यूमिनियम, इन सब में बहुत अच्छी डक्टिलिटी होती है। जो सोना होता है उसकी डक्टिलिटी और अच्छी होती है, गोल्ड। तो तन्यता क्या होती है, किसी धातु को खींचकर पतले तार के रूप में विरूपित करना क्या कहलाती है? तन्यता कहलाती है। अब बात करते हैं हम लोग ब्रिटलनेस की, यानी कि भंगुरता। आप लोगों ने सुना भी होगा कि कोई भी चीज़ बहुत भंगुर है। जैसे बोलते हैं ना गांव में कि ये संसार जो है नश्वर है और आपका शरीर जो है वो भंगुर है, इसलिए चार दिन के लिए आया हो तो चार दिन अच्छे से जिए, ऐसी बातें होती हैं। तो समझाने के लिए बोला जा रहा है ये, बाकी आप चार दिन नहीं, आप हज़ारों साल जिए, ये हमारी जो है दुआ है आपको। तो ब्रिटलनेस का मतलब ये होता है कि कोई भी चीज़ क्षण भंगुर हो जाना, यानी कि ईंट जो होती है, आप ऐसे देख सकते हैं, समझ सकते हैं, थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश करते हैं। जो ईंट होती है ना, ब्रिक, यानी कि जो घरों में जो ईंट लगी होती है, उस ईंट को आप ऐसे खींच दें या ऐसे मार दें तो क्या होती है, वो टुकड़े टुकड़े में टूट जाती है। कांच होता है जो आईना, जो आप शीशा देखते हैं, अगर उसको क्या करें, आप ऐसे गिरा दें, छोड़ दें, तो क्या होता है, वो टुकड़ों टुकड़ों में टूट जाता है। तो उसका क्या है, वो ब्रिटलनेस है, वो भंगुरता कहलाएगी, यानी कि क्षण भंगुर है, वो तुरंत टुकड़े टुकड़े में टूट जाता है, तो वो क्या कहलाता है, भंगुरता कहलाती है। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी चीज़ जितना कम डक्टाइल होगा उतना ही ज़्यादा भंगुर होगा, यानी कि भंगुरता किसका उल्टा हुई, डक्टिलिटी का जो है वो उल्टा हुई। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कौन किसका उल्टा है, जो मैं बोल रहा हूँ उसको आप नोट करते चलिएगा। तो ब्रिटलनेस यानी कि भंगुरता क्या है, धातु का टुकड़ों टुकड़ों में टूट जाना भंगुरता कहलाता है। इसके इंग्लिश नाम को आप लोग बहुत ध्यान से याद रखिएगा। मेलाइबिलिटी यानी कि आघात वर्धनीयता। अब मेलाइबिलिटी यानी कि आघात वर्धनीयता की बात करें तो मेलाइबिलिटी का मतलब ये आघात वर्धनीयता में आप सबसे पहले जाइए कि आघात वर्धनीयता यानी किसी भी चीज़ को आघात मार मार के, आघात मार मार के उसको वर्धनीय कर दिया जाए, यानी कि उसको बढ़ा दिया जाए, तो वो क्या कहलाएगी, आघात वर्धनीयता कहलाएगी। जैसे सोना और चांदी जो होते हैं इनकी आघात वर्धनीयता बहुत ही ज़्यादा होती है। जैसे सोना चांदी, इनकी आघात वर्धनीयता क्या होती है, सबसे ज़्यादा होती है। तो इसकी परिभाषा अगर हम लोग लिखें, पीट पीट कर चादर के रूप में विरूपित होने का गुण, होने का गुण क्या कहलाता है? आघातवर्धनीयता कहलाता है। उसके बाद फटीग स्ट्रेंथ का मतलब ये होता है कि किसी भी चीज़ पे साइक्लिक लोडिंग हो रही है, यानी कि बार बार किसी भी चीज़ पे जो है लोडिंग हो रही है। जैसे कि मान के चलिए कि कोई ऐसा ऑब्जेक्ट रखा हुआ है जहाँ पे दो किलो सामान आप रखते हैं, फिर उसको हटा देते हैं, फिर दो किलो सामान रखते हैं, फिर हटा देते हैं, फिर दो किलो सामान रखते हैं, फिर हटा देते हैं, यानी कि साइक्लिक लोडिंग, बार बार उसको जो है लोड अनलोड लोड अनलोड कर रहे हैं, तो वो क्या कहलाएगी? फटीग स्ट्रेंथ कहलाएगी, यानी कि चक्रीय लोडिंग। चक्रीय लोडिंग अगर किसी भी धातु में हो रही है, लोडिंग हो रही है, तो वह यानी कि चक्रीय लोडिंग को वो बियर कर ले रहा है, सहन कर ले जा रहा है, हो रही है, तो वह उसको सहन कर लेता है। यह गुण फटीग स्ट्रेंथ कहलाती है। अब हम लोग बात करते हैं क्रीप की। क्रीप का मतलब ये होता है कि जैसे मान चलिए आप जो घरों में जो बारजे निकले होते हैं छत की आपकी, वो क्रीप का एक उदाहरण अच्छा हो सकता है। उस बारजे की जगह पे अगर जो सीमेंट का होता है, ईंट का बना होता है, अगर उसको प्योर हम लोग स्टील का बना दें तो एक समय आएगा धीरे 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 क्या हो जाएगा, वो मुड़ जाएगा। सौ साल, दो सौ, तीन सौ, चार सौ साल बाद, यानी कि तापमान और लोड धीरे धीरे लगे रहने पे क्या होता है, वो विरूपित हो जाता है, तो वो क्रीप कहलाता है। किसी धातु पर ताप और लोड लंबे समय तक रहे तो वह विरूपित हो, दिख रहा है नीचे तक, तो वह विरूपित हो जाए, क्रीप कहलाती है।
इतनी चीज़ें जो है वो आपको पढ़नी थी, इतनी चीज़ें हमने आपको बताई। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इतने अच्छे से इतने डिटेल में कोई समझाएगा नहीं। हालांकि कहीं पे क्लासेस हो भी नहीं रही हैं किसी भी चैनल पे, ये भी हम देख पा रहे हैं। तो आप लोगों से आशा यही है कि इतना अच्छा क्लास आपको मिला है जो आज का ये ये बहुत ही ज़बरदस्त क्लास है। इस क्लास से चार से पाँच क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चन, यानी कि साठ क्वेश्चन जो आपका रहेगा उसमें तीस क्वेश्चन आपके किसके रहेंगे, साइंस के रहेंगे, और तीस क्वेश्चन आपके किसके रहेंगे, आपकी ट्रेड थ्योरी के रहेंगे। तो उसमें क्या होगा कि इसके जो है चार से पाँच क्वेश्चन जो है बहुत बड़ा वेटेज रखते हैं अपने आप में। तो इसको आप लोग अच्छे से पढ़िएगा, अच्छे से समझिएगा। कोई भी इसमें टॉपिक नहीं समझ में आया होगा तो नीचे आप कमेंट करिएगा, मैं हर कमेंट की रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा और इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और अगर लगेगा कि अभी भी आगे ज़रूरत है क्लासेस कंटिन्यू करने की तो क्लासेस आगे जारी रहेंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।